So Git download और इंस्टॉल करने के लिए आपको जाना है git hyphen S C M dot com slash downloads website पे और यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस दिखेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए। मैक ओएस है आपका तो आप ये चूज कर सकते हैं, लिनक्स है तो ये चूज कर सकते हैं और विंडोज है तो ये ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं। तो मेरा जो है वो विंडोज है, तो विंडोज मैंने चूज किया और फिर ऑपरेटिंग सिस्टम 64 बीट है तो क्लिक किया 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम पे और ये डाउनलोड होना शुरू हो गया। अभी ये डाउनलोड हो गया है, अभी मैं इसको ओपन करूंगा और ओपन करने के बाद जो भी आपको डिफॉल्ट सेटिंग यहाँ पे दिखेगी, आपको git का डिफॉल्ट सेटिंग यूज करना है और इसको इंस्टॉल कर देना है। अब ये यूजर अकाउंट कंट्रोल परमिशन के लिए पूछेगा तो मैंने यस कर दिया और यस करने के बाद ये इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो गया। अभी ये पब्लिक लाइसेंस के बारे में पूछ रहा है तो मैं इसको नेक्स्ट कर दूंगा और जो डायरेक्टरी है उसको भी डिफॉल्ट रखूंगा, फिर नेक्स्ट करूंगा। जो भी ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखे, डिफॉल्ट ऑप्शन यहाँ पे दिखे, उसको आपको नेक्स्ट करते जाना है until it comes till the install option. So ये अभी इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया है और इंस्टॉल होने के बाद आपको चेक करना है कि ये प्रॉपरली इंस्टॉल हुआ है कि नहीं हुआ है। अभी ये इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। मैं फिनिश पे क्लिक करूंगा और फिनिश पे क्लिक करने के बाद आपको चेक करना है कि git इंस्टॉल हुआ है कि नहीं हुआ है। सो, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा, मैं राइट क्लिक अगर करूंगा तो राइट क्लिक करने के बाद आपको शो मोर ऑप्शंस पे क्लिक करना है और आप देख सकते हैं कि open git G U I here और open git bash here. So मैं इसको क्लिक कर दूंगा ओपन Git बैश और यहाँ पे आपको git टाइप करना है और एंटर प्रेस करना है और आप देख सकते हैं कि git के सारे ऑप्शंस और कमांड्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, कैसे आपको यूज करना है और कौन सी कौन सी कमांड आपको यूज करनी है, ये सारा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो इंस्टॉलेशन जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक करें। Thanks and bye bye.